हेलो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट होगा तो मैं आप सभी स्टूडेंट तक रखने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगा। और अभी की जो हमारी वीडियो है, हमारे काफ़ी सारे स्टूडेंट या फिर वो डी फार्मेसी के हो या डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग के हो, और उन्होंने जस्ट अभी जून जुलाई में जो अपना पेपर दिया था, तो काफ़ी ऐसे स्टूडेंट भी है जिनके कम मार्क्स आए थे, तो उसके लिए उन्होंने रीचेकिंग प्लस में रेवोल्यूशन अप्लाई किया था। कुछ ऐसे स्टूडेंट भी है जिनकी बोर्ड की तरफ से कंपार्टमेंट आ गई। तो आप लोगों को बता देना चाह रहा हूँ, अभी जस्ट कुछ देर पहले HSBT के द्वारा आप लोगों का जो रीचेकिंग का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया। और मैं आप सभी स्टूडेंट से अगेन रिक्वेस्ट करूँगा, जो अगर बाय चांस ये इसमें आपको ज़्यादा मार्क्स नहीं देते तो अब आपके पास दिसंबर का जो पेपर है वो चांस है, आप उसमें अपना पेपर दे के जो भी आपका पेपर है वो आप इजीली अपना निकाल लीजिएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ आपको अपना रिज़ल्ट कैसे चेक करना है। तो जैसे आप लोगों ने देखा होगा, अक्सर आपको पता भी होगा, जैसे HSBT के आप लिंक पे जाके यहाँ क्लिक करने के बाद आपको जो ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है, जैसे कि result of all semester of diploma courses, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। और इस पर आप अपना रोल नंबर और जो भी आपका कैप्चा है उसे फिल करके, और आपके मन में अगर कन्फ्यूज़न हो जो सर हमारे रीचेकिंग का जो रिज़ल्ट है वो अलग से आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो आपका रिज़ल्ट है उस रिज़ल्ट में अगर आपने जो सब्जेक्ट का रीचेकिंग अप्लाई किया है, अगर उसे उन्होंने डार्क ब्लैक कर रखा है और अगर उसमें स्टार लग रखा है तो आप समझ जाइएगा जो आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया। और बहुत कम चांसेस रहते हैं रीचेकिंग के रिज़ल्ट में पेपर निकलने के। अगर जिन भी बच्चों का निकल जाए बहुत खुशी की बात है, और अगर जिनका ना निकले तो आप लोग अपने नेक्स्ट सेमेस्टर की पेपर की तैयारी में लग जाइएगा। civil engineering के थर्ड सेमेस्टर की भी क्लासेस चल रही है, फिफ्थ सेमेस्टर की भी क्लासेस चल रही है, और फर्स्ट ईयर के सभी बच्चों की जो ऑनलाइन क्लासेस अभी अवेलेबल है। तो जिन्हें भी एडमिशन लेना हो आप लोग लिख के अपनी जो पढ़ाई अच्छे से कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye all of you. I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे।